Hi friends, welcome back to Education India. तो आज हम बात करेंगे मौसम विभाग के बारे में। आपको बताएंगे कि आने वाले छह दिनों तक देश में मौसम कैसा रहेगा, कहां पर बारिश होगी और कहां पर भयंकर तूफान आएगा। और साथ में आपको यह भी बताया जाएगा कि किन किन इलाकों में मौसम विभाग के द्वारा भयंकर तूफान और बारिश को लेकर हाई अलर्ट भी जारी हुआ है। तो अभी आपको पूरी की पूरी मौसम की जानकारी और मौसम का पूर्वानुमान दिया जाएगा, इसलिए आप ये वीडियो भी पूरा का पूरा ध्यानपूर्वक लास्ट तक देखते रहिए ताकि आपको एक एक जानकारी बिल्कुल सही और सटीक तरीके से प्राप्त हो जाए और आप ये जाने कि किन किन इलाकों में भयंकर बारिश के साथ तूफान भी आने वाला है। लेकिन उससे पहले हम आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहते हैं कि यदि आप कोई भी जानकारी मौसम की सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए आपको वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, आपको उसको दबाना है। और जैसे आप उस सब्सक्राइब बटन को दबाएंगे तो पास ही में आएगा एक घंटी का निशान, उसको भी आपको जरूर दबाना है ताकि आपको मौसम की जानकारी सबसे पहले मिल जाए। और साथ ही में आप इस वीडियो को अपना सपोर्ट भी दे दीजिए, जिसके लिए आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना होगा। लाइक करने से आपका सपोर्ट वीडियो को मिलेगा और शेयर करने से ये वीडियो आपके भाई बहन मित्रों के पास भी जाएगा। इसलिए आप वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करिए और इस वीडियो को अपना सपोर्ट भी जरूर दीजिएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं मौसम की जानकारी के बारे में और आपको बता देते हैं कि किन किन इलाकों में भारी बारिश के साथ तूफान भी आने वाला है। तो मौसम विभाग की तरफ से आप सभी के लिए चेतावनी जारी हुई है और मौसम विभाग ने जो है इकतीस से 5 अगस्त तक भयंकर तूफान के साथ बारिश की भी चेतावनी दी है। मौसम विभाग का कहना यह है कि देश के अधिकतर हिस्से पश्चिमी और दक्षिणी होंगे, जहां पर बारिश से बहुत ज्यादा भारी बारिश होगी और कुछ इलाके मध्य भारत के भी होंगे जहां पर भी बहुत ज्यादा भारी बारिश देखने को मिलेगी और साथ में तूफान भी आएगा। अब कौन कौन से इलाकों में आएगा आपको देते हैं पूरी की पूरी जानकारी मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार। तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र समेत 11 राज्यों में 6 दिन भारी बारिश की चेतावनी मिली है और मुंबई में रेड अलर्ट भी जारी हुआ है मौसम विभाग के द्वारा। मौसम विभाग का मानना यह है कि मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और नागालैंड में भारी बारिश अगले 6 दिनों तक देखने को मिलने वाली है और साथ ही मुंबई में भी भारी बारिश देखने को मिलने वाली है और उसी कारण रेड अलर्ट भी मौसम विभाग ने दिया है। मौसम विभाग का कहना यह है कि कुछ और भी क्षेत्र होंगे जहां पर भी भारी बारिश देखने को मिलेगी अगले 6 दिनों तक। मौसम विभाग की चेतावनी में यह कहा गया है कि तटीय कर्नाटक, कोंकण और गोवा समेत दक्षिणी ओडिशा में भी भारी बारिश देखने को मिलेगी। इसके अलावा उत्तराखंड और हरियाणा के उत्तरी जिले समेत असम, मेघालय और यहाँ पे कुछ और इलाके रहेंगे जहां पर एक दो स्थानों पर भारी बारिश होने वाली है, ऐसा मौसम विभाग का अनुमान आया है। और वहीं मौसम विभाग की तरफ से यह बताया जा रहा है कि बिहार के भी कुछ इलाके होंगे जहां पर भी भारी बारिश होगी आगामी छह दिनों तक।
और आज के लिए मौसम विभाग का यह कहना है कि मुंबई के लिए आज का दिन भारी होगा और वहीं यूपी, हिमाचल, राजस्थान में भी वेदर अपडेट के तहत बारिश का दौर जारी रहने की बात कही है मौसम विभाग ने। मौसम विभाग का कहना यह है कि इकतीस जुलाई को पूरी राजस्थान, पश्चिम उत्तर प्रदेश, पश्चिमी पंजाब और उत्तरी हरियाणा के कई इलाकों में बारिश का दौर जारी रहेगा और मुंबई में एक बार फिर से झमाझम बारिश देखने को मिलेगी। तो मौसम विभाग की एक निजी एजेंसी की तरह द्वारा ये बताया जा रहा है कि आज कर्नाटक, कोंकण, गोवा, दक्षिण उड़ीसा और राजस्थान के पूरे हिस्सों में भारी से बहुत ज़्यादा भारी बारिश देखने को मिलेगी। वहीं राजस्थान के पूरी राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा के भी कई इलाके होंगे जहां पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होगी। इसके अलावा उड़ीसा के भी नौ से आठ इलाके रहेंगे जहां पर भारी से बहुत ज़्यादा भारी बारिश देखने को मिलेगी आज। और इसी को लेकर मौसम विभाग ने आज बहुत बड़ा रेड अलर्ट और हाई अलर्ट जारी किया है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि राज्य के मौसम की जानकारी और आपको बता देते हैं कि आगामी जो दिन होंगे वह किस राज्य में कितने भारी पड़ेंगे बारिश और तूफान से। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश में भारी बारिश को लेकर चेतावनी दी है और सरकार ने जो है कलेक्टर को तैयार रहने को कहा है, निर्देश भी जारी कर दिए हैं भारी बारिश को लेकर। मध्य प्रदेश में बताया जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से मानसून के एक्टिव होने से लगातार बारिश का दौर जारी चल रहा है और इसी को लेकर मौसम विभाग की तरफ से ये बात आई है कि आगामी दो दिन यानी अड़तालीस घंटों के दौरान बारिश से बहुत ज्यादा अति भारी बारिश देखने को मिलेगी और इसी को लेकर अति भारी बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। मौसम विभाग के आसार के अनुसार आज इंदौर, धार, अलीराजपुर, झाबुआ, खंडगान, खरगोन, बड़वानी, बुरहानपुर, होशंगाबाद, हरदा, बैतूल, छिंदवाड़ा, जबलपुर, मंडला, बालाघाट जैसे इलाकों में भारी बारिश उत्तर जो है मध्य प्रदेश की होगी। इसके अलावा टीकमगढ़, दमोह, छतरपुर जैसे इलाकों में भी भारी बारिश आज देखने को मिलेगी। इसी को लेकर अलर्ट जारी हुआ है और साथ में चेतावनी भी दी है मौसम विभाग ने। और अब चलिए बात कर लेते हैं हिमाचल प्रदेश के इलाके की कि हिमाचल प्रदेश में किस प्रकार से मौसम रहेगा। तो बताया जा रहा है हिमाचल प्रदेश में कि आज मौसम विभाग की तरफ से कई इलाकों में येलो अलर्ट जारी हुआ है और मौसम विभाग ने बारिश से बहुत ज़्यादा भारी बारिश की चेतावनी दी है। मौसम विभाग के अनुमान से आज इकतीस जुलाई को छह जिले चंबा, कांगड़ा, मंडी, जो है शिमला, सोलन और सिरमौर में भारी बारिश देखने को मिलेगी और इसी संबंध में येलो अलर्ट जारी कर लोगों को सचेत रहने के निर्देश मौसम विभाग ने दिए हैं। मौसम विभाग का कहना यह है कि चंबा जिला प्रशासन ने अलर्ट जारी कर लोगों को इन दिनों में दो दो दिनों में एहतियात बरतने के निर्देश दिए हैं, यानी कि सावधानी बरतने के निर्देश जारी किए हैं इकतीस और एक अगस्त को। तो इस प्रकार से हिमाचल के लिए भी एक वेदर वार्निंग आई है मौसम विभाग की तरफ से। और राजस्थान की बात कर लेते हैं आप, तो राजस्थान में बताया जा रहा है कि अगले 24 घंटों में 16 जिलों में भारी बारिश देखने को मिलेगी, जिनमें कई इलाके होंगे पूरी समेत पश्चिमी राजस्थान के भी। तो मौसम विभाग के अनुमान से बांसवाड़ा, बारां, भीलवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, झालावाड़, कोटा, प्रतापगढ़ समेत कई इलाकों में बारिश का दौर जारी रहेगा। वहीं इसके अलावा जालौर, जोधपुर, पाली और चित्तौड़ में भी जो है सोमवार से लेकर जो है मंगलवार आगामी जो दिन होंगे वहां पर भारी बारिश दर्ज हो सकती है, ऐसा मौसम विभाग की तरफ से अनुमान हुआ है।
और वहीं दक्षिणी गुजरात और सौराष्ट्र में भी भारी बारिश को लेकर चेतावनी दी है मौसम विभाग ने। और मौसम विभाग ने कई इलाकों को सावधान रहने को कहा है और कहा है कि इकतीस जुलाई और एक अगस्त को भारी बारिश देखने को मिलने वाली है गुजरात के कई इलाकों में। मौसम विभाग के अनुमान से वलसाड, नवसारी, तापी, बनासकांठा और पाटन जिलों में भारी बारिश से तरबतर हो सकते हैं ये पूरी तरह से जिले। और इसी को लेकर मौसम विभाग ने इन इलाकों में अलर्ट जारी किया और कहा है कि दक्षिणी और उत्तरी गुजरात में भारी से अत्यंत भारी बारिश देखने को मिलने वाली और इस संभावना मौसम विभाग की तरफ से व्यक्त हुई है शनिवार तक के लिए। और मौसम विभाग की तरफ से यहाँ पे छत्तीसगढ़ के लिए भी अलर्ट जारी हुआ और कहा है कि 24 घंटों में तबाही मचा सकती है भारी बारिश। और मौसम विभाग ने इसी संबंध में रेड अलर्ट जारी कर पूरे राज्य को सावधान रहने के निर्देश दिए हैं। मौसम विभाग के अनुमान से रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, महासमुंद, बलौदाबाजार, बालोद, गरियाबंद में भारी बारिश देखने को मिलने वाली और इसी को लेकर 24 घंटे के लिए मूसलाधार बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने दी और कहा है कि सभी लोग पूरी तरह से सावधान और सचेत हो जाइएगा। और वहीं उत्तराखंड के भी पाँच जिलों में भारी बारिश को लेकर चेतावनी आई है और कहा है कि उत्तराखंड के कई इलाके होंगे जहां पर आगामी बुधवार और गुरुवार को भारी बारिश देखने को मिलेगी। मौसम विभाग के अनुमान से बताया जा रहा है कि आगामी जो है दो दिन यानी 48 घंटों के दौरान जो है पाँच जिले देहरादून, टिहरी, पौड़ी, हरिद्वार और चंबोली होंगे जहां पर भारी बारिश देखने को मिलेगी। और इसी संबंध में मौसम विभाग ने उत्तराखंड में भी एक बहुत बड़ी चेतावनी के साथ अलर्ट जारी किया है। और अब हम बात कर लेते हैं हरियाणा की। तो हरियाणा में बताया जा रहा है कि यहाँ पर कभी धूप और कभी छांव छा रहे हैं बादल और इसी बीच बारिश हो सकती है अब। और बताया जा रहा है कि इकतीस जुलाई तक जो है मौसम पूरी तरह से परिवर्तनशील हो सकता है और इकतीस जुलाई को झमाझम बारिश कई इलाकों में हो सकती है, साथ में कुछ इलाकों में भारी मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। और अब हम चलते हैं उत्तर प्रदेश की तरफ। तो उधर उत्तर प्रदेश में बताया जा रहा है कि अगले दो से तीन दिन बारिश की संभावना है और कुछ इलाकों में अच्छी बारिश देखने को मिलने वाली है, जिस कारण उमस भरी गर्मी का दौर खत्म हो सकता है। मौसम विभाग का कहना यह है कि मंगलवार को लखनऊ में न्यूनतम तापमान देखने को मिला 26 डिग्री सेल्सियस और इसी कारण अब बारिश के आसार थोड़े से बन रहे हैं और ये तापमान और लुढ़क सकता है बुधवार और गुरुवार को। मौसम विभाग के अनुमान से अगले दो तीन दिनों में बादलों की आवाजाही के साथ बारिश हो सकती है कई इलाकों में, जिनमें कानपुर, लखनऊ समेत कई इलाके शामिल होंगे। और अब हम बात कर लेते हैं सबसे बड़े और यहाँ पे भयावह चेतावनी वाले राज्य की, और वह है महाराष्ट्र। और बताया जा रहा है कि महाराष्ट्र की मुंबई में अगले 24 घंटे बेहद ही भारी बारिश वाले होने वाले हैं। मौसम विभाग की तरफ से इसी को लेकर लोगों को सावधानी बरतने के निर्देश जारी हुए। मौसम विभाग का कहना यह है कि 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं भी चल सकती है और समुद्र में न जाने की इसी को लेकर मौसम विभाग ने मछुआरों को चेतावनी भी दी है। मौसम विभाग के अनुमान से मुंबई में बारिश यहाँ पे बड़ा बड़ी यानी कि सिलसिला जारी रह रहा है और इसी कारण जो है मौसम विभाग की तरफ से निर्देश आया है कि अंधेरी, बोरीवली और गोरेगांव जैसे इलाकों में भारी बारिश मुंबई में होने वाली और इसी को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। जिसके अलावा वहीं यहाँ पे बदलापुर, कल्याण और ठाणे में भी भारी बारिश को लेकर चेतावनी मौसम विभाग ने दी और ये भी काफी परेशानी इलाके हो सकते हैं, लोग यहाँ पर भी परेशान हो सकते हैं, प्रभावित हो सकते हैं भारी बारिश से। और इस प्रकार से मौसम विभाग ने मुंबई के लिए अलर्ट जारी करके और भी कुछ इलाकों के लिए अलर्ट जारी किया है महाराष्ट्र में।
और वहीं ओडिशा के भी इलाकों में हाई अलर्ट की चेतावनी दी और आठ जिले जिनमें मलकानगिरी, नवरंगपुर, कोरापुट, कालाहांडी, नौपाड़ा, बोलनगिरी, कंधमाल और सोनेपुर होंगे, जहां पर अगले 24 घंटे भारी बारिश देखने को मिलने वाली, उसी को लेकर रेड अलर्ट जारी करके ओडिशा के इलाकों को सतर्क रहने को कहा है। तो इस प्रकार से यह थी पूरी की पूरी मौसम की जानकारी आपके लिए कि किस प्रकार से रहेगा देश में मौसम, किस प्रकार से होगी किन इलाकों में बारिश। तो यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो मौसम की तो इस वीडियो को आप लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और साथ ही में चैनल को भी जरूर जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको आगे भी ऐसी मौसम की जानकारी सबसे पहले मिल जाए। तो इसमें बस नहीं था, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।